हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में क्या करने वाली हूँ, आज हम लोग Physics honours का जो question bank है ना उसको हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। जैसे कि आप सभी को पता होगा, गेस पेपर जो मार्केट में आता है उसमें क्वेश्चन का आंसर दिया होता है, लेकिन जो question bank मार्केट में आप लोगों को मिलेगा उसमें आप लोगों को उसका आंसर देखने को नहीं मिलेगा। ओके, इसलिए मैं आप सभी के लिए question bank का वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा रही हूँ, तो आप लोग वीडियो को मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा। चलिए देखिए क्या है पहला नंबर क्वेश्चन। देखिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, ये आप लोगों का बिहार यूनिवर्सिटी का जो है ना ये question bank है। देखिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, derive the formula for the variation of mass of a particle with its velocity. Find the velocity of a particle at which the mass of the particle becomes double of its rest mass. तो आप लोगों को निकालना भी है वेलोसिटी जब मास जो है ना वो रेस्ट मास के डबल हो जाएगा। ओके, तो पहले हम लोग फार्मूला का डेरिवेशन देखेंगे। ओके, फार्मूला का डेरिवेशन थोड़ा सा लॉन्ग है तो थोड़ा सा वीडियो का लेंथ बड़ा होगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं ये क्लास किस किस के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये क्लास Physics honours के लिए भी इंपॉर्टेंट है और Physics subsidiary के लिए भी। जैसे कि आप सभी देख लिए दो हज़ार बीस में Physics honours में पूछा गया था, अब आप लोग देख लिए subsidiary में भी, Physics subsidiary में भी क्वेश्चन नंबर टू जो है वो derive a formula showing variation of a mass of a body with its velocity. Okay, मतलब आप लोगों का Physics subsidiary के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो अभी मत कीजिए, वीडियो खत्म हो जाने के बाद अगर पसंद आएगा वीडियो तो लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा वीडियो खत्म होने के बाद ही। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। चलिए देखिए हम लोगों का एक फ्रेम है, ये वाला एक फ्रेम है जो कि एस फ्रेम है और ये एक फ्रेम है जो कि एस डैश फ्रेम है। ओके, हम लोग क्या किए, हम लोग दो फ्रेम माने हैं, एक फ्रेम हम लोग का एस फ्रेम है और एक हम लोगों का वाई फ्रेम है। ओके, मैं पहले से लिखी हुई हूँ ताकि वीडियो का लेंथ ज़्यादा बड़ा ना हो। ओके, ये ये, ये आप लोग का एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, यहाँ पे ऑब्जर्वर है ओ, और यहाँ पे एक मास है एम वन जो कि U one velocity U dash velocity से है और एम टू जो है ये भी you dash velocity से है, बट इधर इस डायरेक्शन में आ रहा है तो वो निगेटिव you dash velocity से है। ये फ्रेम जो है ये we velocity से मूव कर रहा है और ये फ्रेम जो है वो रेस्ट में है। हम लोगों को कुछ कंसिडरेशन मानना होगा। ओके, अगर आप लोग इसको प्रूफ करने के लिए आता है तो आप लोगों का कंसिडरेशन जो है वो लिखना होगा एग्जाम में, किस टाइप से लिखिएगा ये देखिए। तो आप लोग लिखिएगा consider two bodies of masses M one and M two. हम लोग दो एम वन और एम टू मास कंसीडर किए हैं जो कि मूव कर रहा है एस डैश फ्रेम में, जो कि वो एस डैश फ्रेम में जो है ये दोनों मूव कर रहा है ओके, आप लोगों का जो एम वन मास है और एम टू मास है दोनों एस डैश फ्रेम में मूव कर रहा है। किस वेलोसिटी से मूव कर रहा है? ये you one dash velocity से, you dash velocity से मूव कर रहा है और ये जो है वो माइनस you dash velocity से मूव कर रहा है। बस उसी को हम लोग स्टेटमेंट के फॉर्म में लिखे हैं, तो आप लोग देख सकते हैं किस टाइप से हम लोग लिखे हैं। ओके, आप लोगों को जो मैं डेरिवेशन समझाऊंगी ना उस पर ध्यान दीजिएगा। ओके, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, एक फ्रेम बनाना है। ये एक एस फ्रेम है, एस डैश फ्रेम है। एस डैश फ्रेम में दो मास को कंसीडर करना है, जो जो दोनों का वेलोसिटी दिया हुआ है you dash और इसका दिया हुआ है माइनस you dash. उसी को हम लोग स्टेटमेंट फॉर्म में पहले लिख देंगे, उसके बाद हम लोग डिराइव करेंगे। देखिए, consider two bodies of masses M one and M two moving in frame S dash. Okay, S dash frame में मूव कर रहा है towards each other with velocity u dash and minus u dash respectively. मतलब एम वन जो है वो you one से मूव कर रहा है और एम टू जो है वो माइनस you dash से मूव कर रहा है। ओके, उसके बाद आप लोगों का क्या है, and consider u one and u two are the velocity of same bodies relative to an observer in S frame. Okay, तो ये आप लोगों को ये लिखना है, इसको लिख लीजिएगा। इसके बाद हम लोग इसको प्रूफ करेंगे। इसको प्रूफ करने से पहले हम लोगों को जो प्रूफ करना है ना, इससे पहले हम लोग को एक थ्योरम पता होना चाहिए। वो थ्योरम क्या है, चलिए उसको समझ लेते हैं दो लाइन में, उसके बाद हम लोग आगे देखेंगे। चलिए, ये हम लोगों का एक थ्योरम है, velocity addition theorem. Velocity addition theorem का ये एक फार्मूला है, बस आप लोग एक फार्मूला की तरह याद करिए, जैसे कि बहुत सारा फार्मूला आप लोग याद किए होंगे, उसी तरीके से इस फार्मूला को भी याद रखिए और इस फार्मूला को नाम इस नाम से जानिए, वेलोसिटी एडिशन थ्योरम। तो इसका फार्मूला क्या है, velocity addition theorem, u equal to u dash u dash plus v divided by one plus u dash v upon c square. ये आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए इस फार्मूला को। चलिए, ये फार्मूला आप लोगों को याद हो गया। क्या है formula, u equal to u dash plus v divided by one plus u dash v upon c square. अपने मन में एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा। चलिए, अगर ये आप लोगों को ये यू एक जनरल फार्मूला है, तो आप लोगों से मैं पूछूंगी, ये जो आप लोगों का इसका you one velocity है, तो इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, u one equal to u dash v plus v upon, मतलब कि देखिए ये you one जो है ये मास एम वन के लिए है और you to जो है वो मास एम टू के लिए है। ओके, ये समझ लीजिए आप लोग अच्छे से। उसके बाद देखिए, तो अगर मैं आप लोगों को पूछूंगी ये u one equal to formula, तो you one equal to जैसा कि फार्मूला मैं आप लोग को याद करवा, u dash plus v upon one plus u dash v upon c square. तो यहाँ एम वन के लिए you one तो you one है, तो you one जो होगा ये you one हो जाएगा, और you to मैं पूछूंगी तो you to के लिए ये जो यू है वो माइनस you one है, तो ये आप लोग का minus u dash v plus v upon one minus u dash v upon c square हो जाएगा। ये समझ में आया आप लोगों को? चलिए, ये आप लोगों को समझ में आया होगा you one और you to हम लोग कैसे लिखे हैं। जो इस फ्रेम में you one है और you to है, ये दोनों का फॉर्मूला हम लोग कैसे निकाले हैं वेलोसिटी एडिशन थ्योरम की मदद से। हम लोग बस एम वन के लिए you you dash जो था you you dash ही था, और एम टू के लिए you dash जो था वो माइनस you dash था, तो हम लोग उसको रख के हम लोग you you one और you to निकाल लिए हैं। वो आप लोग इस टाइप से देख सकते हैं। और हम लोग इसको मान लिए है इक्वेशन वन और इसको मान लिए है इक्वेशन टू। चलिए, इतना समझ में आया। चलिए इतना समराइज करती हूँ, फिर आगे बताती हूँ ताकि आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। हम लोग क्या किए, हम लोग दो फ्रेम ऑफ रेफरेंस लिए हैं, एक एस फ्रेम एक एस डैश फ्रेम।
ओके, और एस फ्रेम जो हम लोग जो एस फ्रेम लिए है वो रेस्ट में है और एस डैश फ्रेम जो है वो we velocity से मूव कर रहा है। ओके, और भी जो एस डैश फ्रेम में है उसमें दो मास है, एम वन और एम टू। जो एम वन है ये जो you dash velocity से मूव कर रहा है और एम टू जो है वो माइनस you dash velocity से मूव कर रहा है। ओके, इतना समझ लिए और जो कंसिडरेशन हम लोग किए है वो उसको स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख दिए है। उसके बाद हम लोग वेलोसिटी एडिशन थ्योरम की मदद से जो एस फ्रेम में you one और you to है वो हम लोग निकाल लिए है। अब हम लोग देखिए क्या देखेंगे, from conservation of mass and momentum principle. Okay, आप लोगों को पता होगा कंजर्वेशन ऑफ मास और मोमेंटम का प्रिंसिपल क्या है। यही है कि मोमेंटम जो है ना वो कंजर्व रहता है कोलिजन से पहले और कोलिजन के बाद भी। तो हम लोग उस प्रिंसिपल की मदद से इस क्वेश्चन को प्रूफ करेंगे। ओके, चलिए यहाँ पे मैं डायग्राम में समझाती हूँ आप लोगों को। जैसे कि यहाँ पे एम वन जो मास है वो you you dash से जा रहा है और एम टू जो जा रहा है वो माइनस you dash से जा रहा है। तो हम लोगों का कोलिजन से पहले जो होगा इसका मोमेंटम वो क्या हो जाएगा, M one U M one और इसका यू कितना है you dash, plus ये क्या हो जाएगा एम टू है और नहीं देखिए एम वन जो है वो you one velocity से है और एम टू जो है वो you to velocity से। ओके, और जब दोनों साथ में आ जाएगा M one plus M two तो ये किस वेलोसिटी से मूव करेगा, तो ये जो है ये फ्रेम जो है वो we velocity से मूव करेगा। ये मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ, अभी समझ में नहीं आया होगा। तो देखिए आप लोगों का बेसिकली बात क्या है, देखिए ये आप लोग कैसे बताएंगे M one plus M two जो है वो we velocity से मूव कर रहा है। तो आप लोग देखिए ये एम वन जो है ये you one velocity, देखिए हम लोग क्या हम लोग किस प्रिंसिपल का मदद ले रहे हैं, हम लोग जो मोमेंटम कंजर्व रहता है ना उसकी मदद ले रहे हैं। तो हम लोग का मोमेंटम जो होगा वो कोलिजन से पहले और कोलिजन के बाद दोनों जो है ना वो कंजर्व रहेगा। ओके, तो हम लोगों का M one U one plus M two U two equal to M one plus M two, और ये जो फ्रेम है ना ये आप लोगों का we velocity से मूव कर रहा है, तो हम लोग ये यहीं पे लिखे हैं। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोगों का क्या होने वाला है। चलिए ये हम लोग मोमेंटम को कंजर्व करवा दिए। हाँ, अब हम लोग क्या करेंगे, you one जो है वो हम लोग इक्वेशन वन में you one you one निकाले थे you dash. Okay, देखिए मैं आप लोग को एक बात बताती हूँ, you dash और you dash और you one दोनों में अंतर है, तो आप लोग इसको इस अंतर को समझने के लिए ये you one लिखिएगा ना तो ये वन थोड़ा सा ज़्यादा सा गाढ़ा कर दीजिएगा, क्योंकि प्रूफ में कोई भी पर किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम ना हो, नहीं तो आप लोग को बहुत सारा प्रॉब्लम आ सकता है। ओके, तो देखिए आप लोगों का you one जो है ना you one, इसका मैं हम लोग इक्वेशन वन में क्या डिराइव किए पता किए थे, U dash plus V upon one plus U dash V upon C square, और you to जो था वो हम लोग इसको उधर ले गए हैं। ओके, और एम वन भी को इधर ले आए हैं और एम टू भी इधर है और इसको इधर ले जाएंगे, और you to के जगह पे हम लोग जो फार्मूला पहले थोड़ी देर पहले हमें आप लोगों को बताई थी क्या होगा वो हम लोग यहाँ पे रख दिए। फिर हम लोग इसको सॉल्व किए हैं। ओके, हम लोग इसको एल सी एम लेकर सॉल्व किए हैं, तो हम लोगों का देखिए ये अगर आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा तो मैं आप लोगों को रफ में समझाने की कोशिश करूंगी। Okay, just wait and watch.
तो देखिए अगर आप लोगों को ये नहीं समझ में आ रहा है ना, यहाँ पे है आप लोगों को एम वन और ये है आप लोगों को u dash plus v upon u dash v upon c square. Okay, और इसको हम लोग को सॉल्व करना है ना, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, देखिए ये तो जैसे है वैसे है, तो हम लोग इसका लेंगे एल सी एम, तो नीचे है वन प्लस you dash. देखिए हम लोग कुछ भी नहीं किए, हम लोग सिर्फ एल सी एम लिए। ओके, और माइनस है एम वन भी, तो एम वन के साथ जो है ये हम लोग one plus u dash v upon c square को मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व किया। ओके, कुछ नहीं किए हम लोग, बस एल सी एम किए हैं, ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग एल सी एम इसका ले लीजिएगा, तो आप लोग का ऊपर वाला जो है ना वो पूरा का पूरा कट जाएगा और लास्ट में बचेगा क्या, लास्ट में आप लोगों का एम वन और एम टू का जो रेशियो है वो ये बचेगा। ओके, आप लोग उसको सॉल्व कीजिएगा आराम से खुद से, आप लोग खुद से कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आप लोग को एग्जाम में तो खुद से करना है। मैं आप लोग को बस इतना ही समझाऊंगी, आप लोगों को ये जो मास और वेलोसिटी में जो रिलेशन डिराइव करना है, इससे हम लोगों को बस मोमेंटम कंजर्व करवाना है। मोमेंटम जो बिफोर कोलिजन और आफ्टर कोलिजन, और बिफोर कोलिजन क्या था M one u one plus M two u two, और आफ्टर कोलिजन क्या है M one plus M two v. और you one और you to हम लोग वेलोसिटी एडिशन थ्योरम से पता कर लिए और हम लोग उसको सॉल्व कर रहे हैं। तो हम लोग यहाँ से एम वन और एम टू का रेशियो निकाल लिए और इसको मान लिए हम लोग इक्वेशन थ्री। अब हम लोग को क्या करना है, अब हम लोग को ये ऊपर वाला और नीचे वाला वैल्यू जो है वो फाइंड करना है और बताना है ये दोनों में हम लोगों का रिलेशन क्या होने वाला है। तो इसके लिए आप लोग को एक स्टेप याद करना होगा, इसको ध्यान से सुनिएगा आप। और मैं आप लोगों को बता दूं, तीन चार दिन से आप लोगों को इस पे इस चैनल पे वीडियोस देखने को नहीं मिल रहा होगा, क्योंकि मेरा तबीयत बहुत ही ख़राब था, अभी भी ख़राब है, लेकिन फिर भी मैं सोच रही हूँ आप लोग का एग्जाम पता नहीं कब हो जाए, जल्दी हो जाएगा, इसके लिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ। और मैं आप लोगों को बता दूँ, आप लोगों का एग्जाम सब्जेक्टिव होने के चांसेज है। ऐसा तो मुझे कोई ऑफिशियल खबर तो नहीं मिली है, लेकिन हाँ एक जगह से मुझे पता चला है। अब ये सही न्यूज़ है या फिर गलत ये पता नहीं, लेकिन I think ये न्यूज़ सही होगा। ओके, एग्जाम सब्जेक्टिव ही होगा। चलिए देखिए एम वन और एम टू का दोनों का हम लोग ये रेशियो निकाल लिए। और अब हम लोग को क्या करना है, हम लोग को इसको निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हम लोग को ये निकालना होगा, ये एक एक्स्ट्रा स्टेप है जो कि आप लोगों को याद रहना चाहिए। ओके, हम लोगों को निकालना है one plus u dash v upon c square, तो हम लोग को इसके लिए सॉल्व करना होगा वन माइनस you dash का square upon c square. Okay okay, तो हम लोगों को वन माइनस you one है। ओके, यहाँ पे you one है, you dash नहीं। अगर थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा तो फिर आप लोग कंफ्यूज कर जाइएगा और आप लोग के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, वन माइनस you one का स्क्वायर अपन सी का स्क्वायर है। तो यहाँ पे one minus one upon c square है। You one क्या था, you one जैसा कि इक्वेशन वन में मैं आप लोगों को बताई थी वेलोसिटी एडिशन थ्योरम की मदद से। तो यहाँ पे हम लोग you one लिखेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे और हम लोग इसको करेंगे सॉल्व। दोनों को अलग अलग स्क्वायर कर रहे हैं। और चलिए हम लोग करते हैं इसको सॉल्व और जल्दी जल्दी इसका डेरिवेशन को कंप्लीट कर लेते हैं। ओके, तो हम लोग इसको होल स्क्वायर वगैरह पे तोड़ लेंगे तो हम लोगों का जो लास्ट में जो निकल के आएगा ना वो आएगा। और मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, आप लोगों को मैं जो कंसेप्ट बता रही हूँ कैसे कैसे करना है, आप लोगों को खुद से करना होगा तभी ये समझ में आएगा, वरना समझ में नहीं आने वाला है। तो हम लोग वन माइनस you dash के स्क्वायर अपन सी स्क्वायर जो निकालेंगे तो वो हम लोगों को इसके बराबर आएगा।
जो कि आप लोग देख सकते हैं क्या आएगा। और हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको इक्वेशन फोर मान लेंगे। इक्वेशन वन में हम लोग you one का वैल्यू माने थे, इक्वेशन टू में हम लोग you to का वैल्यू माने थे, इक्वेशन थ्री में हम लोग एम वन और एम टू का रेशियो निकाले थे, और उसके बाद हम लोग को निकालना था one plus u dash upon u dash v upon c का स्क्वायर और one minus u dash v upon c का स्क्वायर। तो हम लोग वन प्लस, तो ये हम लोग निकाल रहे थे one plus u dash v upon c square निकालना था, तो हम लोग वन माइनस you dash का स्क्वायर अपन सी स्क्वायर निकालना निकाल रहे हैं। तो यहाँ से हम लोग को इसका वैल्यू निकालना है, तो ये वैल्यू हम लोग को यहाँ से निकल जाएगा, तो हम लोग इसको मान लेंगे इक्वेशन फाइव। ओके ओके तो हम लोग यहाँ पे one plus u dash v upon c square निकालेंगे। तो देखिए फिर one minus u dash v upon c square जो निकालना है ना, उसके लिए हम लोग को उतना मेहनत करने की जरूरत नहीं है। इस ये जो निकाले हैं ना उसी के बिहाफ पे हम लोग इसको भी निकालेंगे। ओके, तो हम लोग का one minus u dash v upon c square जो है ये आएगा, और यहाँ से हम लोग one minus u dash v upon c square का value one minus u dash v upon c square का वैल्यू निकालेंगे तो हम लोगों का ये आ जाएगा। ओके, ज़्यादा दिमाग लाने की जरूरत नहीं है। तो हम लोग इक्वेशन फाइव और इक्वेशन सिक्स को हम लोग इक्वेशन थ्री में रखेंगे और हम लोगों का दोनों में रिलेशन आ जाएगा। तो चलिए देखिए क्या है। तो हम लोग क्या किए, हम लोग put values from equation five and equation six in equation three. अब हम लोग इक्वेशन थ्री में इसका वैल्यू रख देंगे तो हम लोग का ये फॉर्मूला आ जाएगा। और इसी को हम लोग अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग कंसीडर करेंगे एम टू जो है ना वो जीरो वेलोसिटी से मूव कर रहा है। मतलब कहने का मतलब है एम टू जो है ना वो मूव नहीं कर रहा है, वो रेस्ट पे है। ओके, तो अगर एम टू मूव नहीं कर रहा है तो एम टू का वेलोसिटी क्या था, you to, तो मतलब you to जो है वो जीरो है। तो हम लोग you to के जगह पे अगर जीरो रखते हैं तो हम लोगों का जो निकल के आएगा वैल्यू वो M one upon M two जो है वो one upon one minus u dash का स्क्वायर अपन सी का स्क्वायर आ जाएगा। ओके, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद हम लोग सिंपल और इजी नोटेशन के लिए जो है ना एम वन को है ना वो एम मान लेंगे और एम टू जो है मतलब कि एम टू जो है वो मूव नहीं कर रहा है, मतलब रेस्ट मास है, तो एम टू को मान लेंगे हम लोग एम not. और हम लोग का ये you dash का you dash जो है उसको you dash को मान लेंगे हम लोग we. Okay, you dash को मान लेंगे हम लोग वी और हम लोग इसको इस टाइप से लिख देंगे। ओके, तो हम लोग इस टाइप से मान लेंगे और हम लोग लिख देंगे m equal to m naught upon root under one minus v square upon c square. यही इक्वेशन सेवन जो है इसी को हम लोग जानते हैं मास वेरिएशन विथ वेलोसिटी के नाम से। ओके, समझ में आया आप लोगों को क्या जानते हैं हम लोग मास वेरिएशन विथ वेलोसिटी के नाम से। तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, this equation seven is known as mass variation with velocity. M जो है वो हम लोग का मास का वेलोसिटी और एम not जो है वो रेस्ट मास है। तो चलिए इस तरीके से हम लोग क्या किए, इस तरीके से हम लोग हम लोग प्रूफ कर लिए। अगर आप लोग लिखे नहीं है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आप लोगों को एक बार बहुत ही अच्छे तरीके से दिखा देती हूँ। ओके, आप लोग अपना स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर लिखे नहीं है तो। और हाँ, खुद से एक बार करके ज़रूर देखिएगा आप लोगों से सॉल्व हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, या फिर किसी प्रकार की कोई भी डाउट होती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन होकर हमसे पूछ सकते हैं अगर कुछ पूछ रहे हैं तो। ऐसे यूट्यूब पे ही कमेंट कर दीजिएगा। ओके, देख सकते हैं। चलिए, I think आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। और ये एक इम्पोर्टेंट डेरिवेशन है जो कि पूछा जाता है। ओके, ज़्यादा चांसेस तो नहीं है, लेकिन हाँ चांसेस है कि पूछा जाएगा, लेकिन ज़्यादा चांसेस नहीं है आप लोग के एग्जाम में आएगा। ओके, मेरा तबीयत ख़राब था इसलिए तीन दिन से वीडियोज़ नहीं आ रही थी आप लोगों को। ओके, लेकिन अब तबीयत ख़राब है लेकिन फिर भी मुझे आप लोगों को सब्जेक्टिव है तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करना होगा, क्योंकि डेरिवेशन वगैरह को याद करना होता है। तो पहले मैं आप लोगों को बता दूंगी तभी तो आप लोग इसको सॉल्व कर पाइएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं, गेस पेपर में इस लैंग्वेज में लिखा रहता है जिससे आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। तो हम लोग आज क्या किए, हम लोग आज दो हज़ार बीस का ग्रुप ए का पहला नंबर क्वेश्चन को सॉल्व किए। उसके बाद हम लोग का एक और मतलब कि इसमें एक और पार्ट है, इसको भी देख लीजिए। देखिए हम लोग क्या डिराइव किए, हम लोग डिराइव किए m equal to m naught root under m one upon one minus v square upon c square, यही हम लोग देखे हैं। Okay, m equal to m naught upon root under one minus v square upon c square. और यहाँ पे क्या पूछ रहा है देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे पूछ रहा है find the velocity of the particle at which the mass of the particle becomes double of its rest mass. मतलब m जो है वो है ना वो बराबर है टू एम not के। तो हम लोग चलिए इसको सॉल्व करते हैं। M जो है वो टू एम not के है, इक्वल टू एम not है और रूट अंडर है one minus v square upon c square. ये एम not से एम not कर जाएगा तो यहाँ से क्या आएगा two times of one minus v square upon c square equal to one. अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे इसको स्क्वायर, तो one minus v square upon c square equal to one आ जाएगा। तो हम लोग का यहाँ से one minus v square upon c square equal to one by four आ जाएगा, मतलब one by four equal to v square upon c square आ जाएगा, मतलब फोर है तो यहाँ पे थ्री हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हम लोगों का क्या आ जाएगा, v square upon c square जो है वो मतलब फोर में से एक जाएगा मतलब तीन बट्टे चार आ जाएगा। और हम लोगों को निकालना है we square मतलब three by four c square आ जाएगा। वी निकालना है मतलब हम लोगों का root three by two c आ जाएगा। ओके, और आप लोगों को मैं बता दूँ रूट सी का वैल्यू जो होता है वो three into ten to the power eight metre per second होता है। तो हम लोग को यहाँ से three root three upon two into ten to the power eight metre per second जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ओके, किस टाइप से सॉल्व करना है ये भी मैं आप लोगों को बता दी, मतलब इसका जो सेकेंड पार्ट था इसको भी हम लोग सॉल्व कर लिए। इस तरीके से हम लोग दो हज़ार बीस के Physics &honours के पेपर वन के ग्रुप ए का पहला क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिए। और ये question physics subsidiary के लिए भी था, दो हज़ार पंद्रह में पूछा गया था, जैसा कि मैं आप सभी को पहले ही दिखा चुकी हूँ, तो बार बार दिखाने का कोई मतलब है नहीं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, आप लोगों को बाकी सभी क्वेश्चन का भी आंसर चाहिए, आप लोग बस कमेंट करते रहिएगा जो कुछ भी चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching my video. Okay bye, take care.